महाराष्ट्र में शिवसेना शिंदे गुट और बीजेपी की मिलीजुली सरकार अपनी पहली वर्षगांठ मना ही रही थी और राज्य की राजनीति में एक नया धमाका हो गया। शरद पवार की नेतृत्व वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में फूट पड़ गई और उनके अपने भतीजे अजित पवार ने 30 विधायकों के साथ उनका साथ छोड़ दिया है। अभी की स्थिति में यह कहना कठिन है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस में विभाजन हुआ है या नहीं। अजीत पवार ने अभी ये नहीं कहा है कि उन्होंने पार्टी छोड़ी है। इस समय तो हालात पुरानी शिवसेना जैसे हैं, जिसमें शिंदे गुट ने कहा था कि वे शिवसेना से अलग नहीं हुए हैं। बाद में फिर हमने देखा कि लंबी कानूनी लड़ाई के बाद शिवसेना उद्धव ठाकरे और शिवसेना एकनाथ शिंदे के रूप में शिवसेना पार्टी का नया स्वरूप सामने आया। अजित पवार और राष्ट्रवादी कांग्रेस की कार्याध्यक्ष सुप्रिया सुले के बीच भी ऐसी ही लंबी कानूनी लड़ाई चल सकती है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में फूट अनपेक्षित नहीं थी। अजीत लंबे समय से नाराज थे। पार्टी के अंदर और बाहर भी वो अपनी नाराजगी व्यक्त करते आए हैं। वे संगठन और सत्ता दोनों में बड़ी हिस्सेदारी चाहते हैं। करीब 15 दिन पहले जब शरद पवार ने Praful Patel और सुप्रिया सुले को एनसीपी का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया था, तब भी अजित पवार असंतुष्ट थे। वे राज्य में भी बड़ा पद चाहते थे और केंद्र में भी उनकी बड़ी अपेक्षा थी। वे हमेशा सरकार में रहने के इच्छुक रहे हैं और इसके लिए कोई भी खेल खेलने की उनकी तैयारी हमेशा रही है। अजीत पवार के साथ गए छगन भुजबल, धनंजय मुंडे और कई विधायक ईडी और केंद्रीय जांच एजेंसी के रडार पर थे। ये देखना होगा कि अब उन्हें क्या सर्टिफिकेट मिलता है। चाचा भतीजे की जोड़ी की चाल हमेशा संदेह की निगाहों से देखी जाती है। जब अजीत पवार के घर एनसीपी विधायकों की बैठक हो रही थी, उस पर शरद पवार की प्रतिक्रिया थी कि अजीत विपक्ष के नेता हैं और वे कभी भी विधायकों की बैठक ले सकते हैं। राजनीतिक नजरिए से देखें तो ये एक बहुत ठंडी प्रतिक्रिया थी। पिछले घटनाक्रम या 2019 की घटनाओं को देखें तो उस समय अजीत पवार ने Devendra Fadnavis की सरकार में उप मुख्यमंत्री पद संभाला था। वह बहुत ही अल्पजीवी सरकार थी, लेकिन चार साल बाद जब खुलासा हुआ तो पहले Devendra Fadnavis ने कहा कि शरद पवार की सहमति से ही अजीत पवार के साथ सरकार बनी थी और कल ही शरद पवार ने कहा कि उन्होंने एक गुगली फेंकी थी जिसमें फंसकर फडणवीस क्लीन बोल्ड हो गए थे। अब पवार ही खुलासा कर सकते हैं कि क्या हुआ है, क्यों हो रहा है और कैसे हुआ है। इसके लिए कुछ इंतजार और करना पड़ेगा। अजीत के साथ कितने विधायक हैं, अब इस पर नजर डालते हैं। अजीत पवार ने जो बैठक बुलाई थी उसमें उनके साथ 30 विधायक नजर आए। विधानसभा में एनसीपी के तिरपन विधायक हैं। बैठक में पार्टी के दोनों कार्यवाहक अध्यक्ष Praful Patel और सुप्रिया सुले भी शामिल हुए थे, लेकिन सुप्रिया सुले बैठक से उठकर चली गई थी। नई परिस्थितियों में यह कहना जल्दबाजी होगा कि अजीत पवार के साथ कितने विधायक हैं और शरद पवार के साथ कितने विधायक बचे हैं। सारी बातें धीरे-धीरे सामने आती हैं।
हर पार्टी में कुछ विधायक चार दीवारी पर बैठे होते हैं जो हवा का रुख देखकर उसके अनुसार अपना दांव चलते हैं। डैमेज कंट्रोल के लिए शरद पवार क्या कार्रवाई करते हैं, किस तरह के कदम उठाते हैं, उसे देखकर ही चार दीवारी पर बैठे विधायक कोई निर्णय लेंगे। Praful Patel किसके साथ हैं, अब ये समझते हैं। जब अजीत पवार राजभवन गए तब उनके साथ Praful Patel भी थे। इसका मतलब यही निकाला जा रहा है कि शरद पवार के लंबे समय से साथी रहे Praful Patel भी उनका साथ छोड़ चुके हैं। जहां तक Praful Patel की बात है तो वे केंद्र की राजनीति में रहे हैं, सभी दलों में उनकी अच्छी जान पहचान है। इसके बावजूद उन्हें व्यापक जनाधार वाला नेता नहीं माना जाता। इसके विपरीत शरद पवार की बेटी होने के कारण सुप्रिया सुले राज्य और केंद्र में भी जानी पहचानी हस्ती है। श्रेष्ठ सांसद के पुरस्कार से भी उन्हें सम्मानित किया जा चुका है। जो भी हो, Praful Patel के पाला बदलने का कोई तत्काल कारण फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। क्या शिवसेना की राह पर चल पड़ी है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी? बीजेपी ने शिवसेना को तोड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। शिवसेना को खोखला करने में शरद पवार का अप्रत्यक्ष हाथ होने की बात भी कई लोग मानते हैं। शिवसेना की दुर्दशा में संजय राउत, आदित्य ठाकरे और खुद उद्धव ठाकरे का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। टूटती शिवसेना को बचाने के लिए उद्धव ठाकरे की ओर से जो प्रयास किए गए थे वो बचाने के नहीं बल्कि डुबाने के ज्यादा थे। साथ छोड़ने वाले विधायकों को गद्दार, धोखेबाज और न जाने क्या-क्या कहा गया। अब इतना कहने के बाद आप कैसे उम्मीद करेंगे कि वे लोग आपसे दोबारा जुड़ेंगे? उद्धव ठाकरे की बनिस्बत शरद पवार ज्यादा चालाक, घाघ और अनुभवी नेता हैं। वे साथ छोड़ने वाले विधायकों के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं कहेंगे जिससे उनकी वापसी का मार्ग बंद हो जाए। शरद पवार बड़े जीवट नेता हैं। यदि उनकी सहमति से यह खेला हुआ है तब तो वे कुछ ज्यादा नहीं कहेंगे, लेकिन यदि वास्तव में उनकी मर्जी के खिलाफ भी काम हुआ है तो वे अभी भी अपने बलबूते पर राज्य में 30 से 40 सीटें जीतने की ताकत रखते हैं। उनके खिलाफ सिर्फ एक ही बात है, उनकी उम्र और उनका स्वास्थ्य। यदि सब कुछ ठीक-ठाक रहा तो वे बीजेपी, शिवसेना, शिंदे गुट और अजीत पवार के साथ गए बागी विधायकों को अच्छा सबक सिखाने की ताकत रखते हैं। प्रदेश की राजनीति में उन्हें नजरअंदाज करना बड़ी भूल होगा। अब कैसे ये सब डैमेज कंट्रोल हो सकता है? जब शिवसेना टूटी थी तो उद्धव ठाकरे के पास डैमेज कंट्रोल के लिए काफी समय था, लेकिन बयानबाजी करके उन्होंने अपना समय गंवा दिया। आज जो कुछ हुआ है उसमें शरद पवार के पास संसदीय दांवपेच खेलने के लिए ज्यादा समय नहीं है। साथ छोड़ने वाले विधायकों को व्हिप जारी करना या ऐसा कुछ कदम उठाने का उन्हें मौका नहीं मिल पाया है और अब यदि वह सब कुछ करते हैं तो ये सिर्फ लकीर पीटने जैसा होगा। उन्हें कोई कानूनी राहत मिल पाएगी, इस बारे में संदेह ही है।
राष्ट्रीय राजनीति में पवार की क्या स्थिति होगी? पटना में पिछले दिनों विपक्ष की एकता के लिए बुलाई गई सत्रह विपक्षी दलों की बैठक में शरद पवार की बड़ी भूमिका थी। पवार की पार्टी राष्ट्रीय स्तर की पार्टी होने का दर्जा खो चुकी है, लेकिन प्रदेश की राजनीति में उनका दबदबा कायम था। अभी की स्थिति में शरद पवार कमजोर दिखाई दे रहे हैं और उनकी हालत शिवसेना से कोई बेहतर नहीं है। कुल मिलाकर महाराष्ट्र में शिवसेना या एनसीपी राष्ट्रीय राजनीति में कोई महत्वपूर्ण योगदान देने की स्थिति में फिलहाल तो नहीं है। विधायकों और सांसदों की संख्या ही राष्ट्रीय राजनीति में आपका स्टेटस तय करती है। जो मजबूत स्थिति ममता बनर्जी या फिर स्टालिन की है, वो स्थिति शरद पवार या उद्धव ठाकरे की नहीं है। इसलिए राष्ट्रीय राजनीति में कहीं ना कहीं शरद पवार को जबरदस्त धक्का लगा है। विपक्षी एकता को लेकर अगली बैठक बेंगलुरु में होने वाली है, लेकिन पवार उसमें अपनी बात मजबूती और भरोसे के साथ रख पाएंगे या कह पाएंगे, ये उनकी बात का भरोसा किया जाएगा या नहीं, इस पर भी संदेह के बादल हैं। अब कर्मा रिटर्न्स के सिद्धांत की बात करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि आप अच्छा या बुरा जो भी करें वह आपके पास लौट कर आता है। जुलाई 1978 में शरद पवार ने मुख्यमंत्री वसंत दादा पाटिल को धोखा देकर जनता पार्टी के साथ मिलकर प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक फ्रंट बनाया और सिर्फ 38 साल की उम्र में वे महाराष्ट्र के सबसे युवा मुख्यमंत्री बने थे। उन्होंने कांग्रेस को धोखा दिया था, इसलिए जब 1980 में इंदिरा गांधी की सत्ता में वापसी हुई तो उन्होंने शरद पवार के नेतृत्व वाली पीडीएफ सरकार को बर्खास्त कर दिया था। शरद पवार ने वसंत दादा पाटिल को जो धोखा दिया था, वही बयासी बरस की उम्र में उनके पास उनके भतीजे ajit pawar के रूप में वापस लौट कर आया है। शायद कर्मा रिटर्न्स का सिद्धांत यही है और यह सिद्धांत सभी पर लागू होता है। समय का इंतजार तो करना ही पड़ता है। ऐसे में 2024 के चुनाव में महाराष्ट्र में क्या स्थिति होगी, ये भी जानना दिलचस्प है। 2024 में महाराष्ट्र राज्य विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, लेकिन इस चुनाव में राजनीतिक दलों की क्या स्थिति होगी, इस पर विचार करना बड़ा मुश्किल होगा। सबसे बड़ी दिक्कत बीजेपी को होने वाली है। टिकट बंटवारे के समय बहुत कठिनाई आने वाली है। शिवसेना शिंदे गुट के विधायक, ajit pawar के साथ आए विधायक और बीजेपी के अपने विधायक, इनके बीच काफी रस्साकशी होगी। बीजेपी ने 2019 में शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस तीनों के साथ मुकाबला किया था, लेकिन इनमें से अब दो उसके साथ हैं। फिर टिकट बंटवारा कैसे होगा, ये एक बड़ा सिरदर्द रहेगा। बीजेपी ने जो सीटें छीनी थी, यदि उसे वापस करनी पड़ी तो वह अपने आप कमजोर हो जाएगी। निश्चित रूप से पार्टी ने इस पर विचार किया होगा और कुछ ना कुछ उपाय तो सोचा ही होगा। इस वक्त तो उनकी चिंता ajit pawar और उनके साथियों को संभालने की होगी, जो मंत्री बनने, महत्वपूर्ण विभाग पाने की कोशिश करेंगे, और शिवसेना शिंदे गुट के नाराज विधायकों को मनाने की कोशिश भी होगी, जो मंत्री बनने का ख्वाब देख रहे थे, लेकिन उस सपने को ajit pawar और उनके साथियों ने तोड़ दिया है।